Welcome बच्चों, जवाहर नवोदय विद्यालय entrance exam 2022 का form आ गया है। पूरे form को भरने के लिए इस वीडियो को अवश्य देखें। form भरने की अंतिम तिथि है 30 नवंबर 2021। नवोदय विद्यालय का form कक्षा 6 तथा कक्षा 9 दोनों कक्षाओं के लिए आया है। दोनों क्लास के बच्चे इस form को भर सकते हैं। कक्षा 9 के form को भरने की अंतिम तिथि है 31 नवंबर 2021। आइए अब हम इस form को भरना सीख लेते हैं।
इस form को भरने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में टाइप करना होगा JNV। नीचे लिखा आ जाएगा जवाहर नवोदय विद्यालय, आप इसको सिलेक्ट कर लें। इस तरह से खुल के आपके पास आएगा। फिर जवाहर नवोदय विद्यालय समिति जो नीचे दिख रहा है पहला ऑप्शन, आप उसको टिक कर लें। इस तरह से खुलेगा। ऊपर देखिए click here to submit online application form for class six Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test 2022। The last date to apply is 30 November 2021। आप अगर सिक्स क्लास में हैं तो आप ब्लू वाला ऑप्शन टिक करें और अगर आप नाइन्थ क्लास में हैं तो आप नीचे ग्रीन वाला ऑप्शन टिक करें। उसके पहले सबसे पहले भरने से पहले आप इसको डेस्कटॉप साइट को क्लिक कर लें, जो ये बॉक्स दिख रहा है उसको टिक कर दें। अब आपका form इस कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब इसमें जो अगर सिक्स वाला भरना है तो ऊपर की ब्लू वाली लाइन को आप सिलेक्ट कर लें। कुछ इस तरह से खुल के आपके सामने आएगा। इसमें आप जो सबसे ऊपर click here to class six registration लिखा है इसको टिक करें। इस तरह से आपके आगे एक form खुल के आ जाएगा। फिर आप इसमें आप सबसे ऊपर जो रेड कलर का क्लिक here to download दिख रहा है उस ऑप्शन को टिक करें। टिक करने के बाद एक सर्टिफिकेट डाउनलोड करें, उसको पीडीएफ में खोल के देखें। ये form है, इसको भी आपको भर के सबमिट करना है। इसको मैं लास्ट में आपको सिखाऊंगी कैसे भरना है। अब आप क्या करें, इस form को थोड़ा वो कर दें, ऊपर कर दें और नीचे देखिए आपके पास आ रहा है हिंदी में। इसमें आपको सबसे पहले उस राज्य का चयन करें जिसमें अभ्यर्थी कक्षा पाँच में पढ़ रहा है। यहाँ पर मैंने उत्तर प्रदेश सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद से आप साइड में करें तो देखिए यहाँ पर लिखा है उस जिले का चयन करें जिसमें अभ्यर्थी कक्षा पाँच में पढ़ रहा है। तो यहाँ पर हम अपने जिले का चयन कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने बस्ती सिलेक्ट कर लिया। फिर आप बगल वाले में आ जाएं, उस ब्लॉक का चयन करें जिसमें अभ्यर्थी कक्षा पाँच में पढ़ रहा है। यहाँ पर आप अपने ब्लॉक का सिलेक्शन करेंगे। उसके बाद से आप सिलेक्ट करेंगे उस विद्यालय का चयन करें जिसमें अभ्यर्थी कक्षा पाँच में पढ़ रहा है। यहाँ पर आपको अपने विद्यालय का नाम भर देना है। यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के लिए P S X Y Z भर दिया है। फिर आप साइड में करेंगे तो यहाँ पर आएगा उम्मीदवार का नाम। यहाँ पर आप अपना नाम भर दें, वही नाम भरें जो आपके क्ला, क्लास फाइव के सर्टिफिकेट में है। उसके नीचे जन्म की तारीख है। जब आप इसको टिक करेंगे इस तरह का कॉलम खुलेगा। सबसे पहले आप सन सिलेक्ट कर लें, फिर मंथ सिलेक्ट कर लें और उसके बाद डेट। इस तरह से आपका जन्म तिथि भरा जाएगा। उसके बाद से आप अपने माता का नाम भरेंगे।
मैं एक्स वाई जेड भर दे रही हूँ। उसके बाद आपका बगल में इंटरफेस को खोलें और देखें यहाँ पर आपका लिखा है मोबाइल नंबर। सबसे पहले यहाँ पर आप अपने 10 डिजिट का मोबाइल नंबर भर लें इस तरह से। उसके बाद नीचे लिखा है ईमेल आईडी। इस कॉलम में आपको अपनी एक ईमेल आईडी भरनी है, ना हो तो आप पहले बना लें। उसके नीचे आप देखें ईमेल आईडी भर लें पहले, फिर देखें नीचे लिखा है आपके अभिभावक का नाम। इसमें आपको अपने पिताजी का नाम भरना है, ठीक है, आपके फादर का नाम यहाँ पर आप भर दें। उसके बाद देखिए नीचे है अभिभावक का नाम। यहाँ पर अगर आपके माता-पिता आपके अभिभावक नहीं है तो यहाँ पर आपको भरना है, अन्यथा इसको खाली छोड़ देना है। और उसके बगल में लिखा है अभिभावक के साथ संबंध, उसको भी आपको तभी भरना है जब आपके माता-पिता के अलावा आपका कोई अभिभावक हो, तभी इसको भरें। जैसे मान लीजिए आपके चाचा हैं तो आप यहाँ पे अंकल भर दें। उसके बाद आप आ जाए नीचे, यहाँ देखिए आपका नेशनैलिटी ऑटोमेटिक भरा होगा। आइडेंटिफिकेशन मार्क में आपके पास जो भी आपकी आइडेंटिफिकेशन मार्क हो उसको फिलअप कर दें। यहाँ पर मैं भर दे रही हूँ एक एग्जांपल के लिए, cut mark on my forehead. उसके बाद से आप नीचे आ जाएं, अपना लिंक सिलेक्ट करें, मेल फीमेल। फिर आप अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे, general, SC, ST, OBC जो भी आपकी हो। उसके बाद आप ये सबसे इंपॉर्टेंट है मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, इसको आप भरें बहुत ध्यान से। यहाँ पर मुझे हिंदी मीडियम में देना है तो मैंने हिंदी मीडियम भर दिया है। फिर आप देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल है कि अगर विकलांगता कोई है, अगर नहीं है तो नन कर दें। ऑर्थोपेडिकली मतलब अगर हाथ पैर में कोई खराबी है, विजुअली हैंडीकैप यानी दृष्टि दोष है, और हियरिंग इम्पैक्ट यानी सुनने में दोष है। उसके बाद आप अपना धर्म सिलेक्ट कर लें जो भी हो। उसके बाद से आप अपना आधार नंबर भर दें 12 डिजिट का। फिर आप अपने पिताजी की एनुअल इनकम यहाँ पे भर दें। मैं एग्जांपल के लिए 1 लाख भर दे रही हूँ। उसके नीचे आएगा फिर आपका कम्युनिकेशन डिटेल, संचार विवरण। यहाँ पर आपको अपना एड्रेस भरना है। एड्रेस आप केवल, अगर दोनों आपका एक ही एड्रेस है, मतलब आप एक ही जगह पे रहते हैं, तो केवल एक एड्रेस भरना है पहला वाला। अगर आपके दो एड्रेस हैं तो आप दोनों में भरें। पहले आप अपना डिटेल एड्रेस भरें, उसके बाद आप अपने ज़िले का चयन करें, राज्य का चयन करें, उसके बाद से आप आवासीय ब्लॉक का चयन करें और फिर पिन कोड भर दें। बस आपको इतना ही करना है। उसके बाद आप नीचे आ जाइए, यहाँ पर है प्रीवियस स्कूल डिटेल यानी पिछला स्कूल विवरण, यानी कक्षा 3, 4, 5 आपने कहाँ से पढ़ी है उसके बारे में आपको भरना है। यहाँ पे आपका राज्य, जिला और ब्लॉक ऑटोमेटिक भर जाएगा। आपको गांव का नाम भरना है, उसके नीचे आपको स्कूल का नाम भरना है। मैं एग्जाम्पल के लिए भर दे रही हूँ। इस तरह से आप तीनों कॉलम्स में भर लें।
अपने स्कूल का नाम भर लें अच्छे से तीनों कॉलम्स में बारी बारी। उसके बाद यहाँ पर रिकॉग्नाइज्ड ही रहने दें नीचे वाले में। ये जो आपका पूछा है मान्यता प्राप्त, तो यहाँ पर आप जो ऑप्शन है उसमें इसको चेंज ना करें, वो रिकॉग्नाइज्ड ही रहने दें। उसके बाद से आपका है स्कूल की स्थिति। अगर आपका स्कूल रूरल यानी ग्रामीण है तो आप रूरल सिलेक्ट करें, अगर शहरी है तो अर्बन सिलेक्ट करें। ये काम आप तीनों में कर लें। उसके बाद से आपका आएगा प्रवेश लेने का माह, ये ऑटोमेटिक फिलअप होगा, यानी उसके बाद से आपका आएगा प्रवेश लेने का माह या वर्ष। यहाँ पर ऑटोमेटिकली अगर जो बच्चे कक्षा पाँच में पढ़ रहे हैं तो 2019 सिलेक्ट है, पास आउट वाले बच्चे यहाँ पर 2020 सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर सारे कॉलम्स ऑटोमेटिक फिलअप होंगे, लेकिन आप उसको एक बार अच्छे से चेक कर लें। अगर आप कक्षा पाँच में पढ़ रहे हैं तो ये सिलेक्टेड है। कक्षा पाँच वाले बच्चे यही ऑप्शन टिक करेंगे जो मैंने टिक किया है। पाँच पास आउट वाले बच्चों का ऑप्शन चेंज होगा। अगर आपको उसका अलग वीडियो चाहिए तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इस तरह से आप भर लें। फिर उत्तीर्ण होने का वर्ष, ये भी ऑटोमेटिक फिलअप होगा, लेकिन आप इसको एक बार चेक ज़रूर कर लें। कक्षा पाँच में फिलअप वाले बच्चे 2020 दिखाएगा और मंथ दिखाएगा मार्च। फिर कक्षा चार दिखाएगा 2021, मंथ दिखाएगा मार्च। फिर कक्षा पाँच दिखाएगा 2022, क्योंकि आप 22 में पास आउट होंगे इसलिए, और मंथ दिखाएगा मार्च। इस तरह से आपका ये भर गया। उसके बाद आप ऊपर करें, फिर नीचे देखिए यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। उसको आप देखिए यहाँ पर पहले वाले में आपको उम्मीदवार का फ़ोटो अपलोड करना है, जिसकी साइज़ 10 से 100 के बी होनी चाहिए। इसके लिए आप फ़ोटो रिसाइज़र ऐप का यूज़ करें, अपनी फ़ोटो खींचें और उसको फ़ोटो रिसाइज़र से इसी साइज़ में रिसाइज़ कर लें, छोटा कर लें। अगर आपको नहीं आता है तो उसको अभी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो मैं आपको वहाँ पे वो वीडियो बना के दे दूँगी। हाँ, इस तरह से आप टिक करेंगे तो फाइल ऑप्शन खुल जाएगा। फाइल ऑप्शन खोल के आप फ़ोटो अपलोड कर दें। क्योंकि मैं किसी बच्चे का फॉर्म नहीं भर रही हूँ इसलिए मैं नहीं कर सकती। सेकेंड कॉलम में आपको उम्मीदवार के हस्ताक्षर अपलोड करने हैं, उसको भी आपको खींच के साइज़ छोटा करके रख लेना है फाइल में, तब अपलोड करना है। तीसरे में आपको अपने माता या पिता के हस्ताक्षर अपलोड करने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है अपलोड सर्टिफिकेट, ये वाला कॉलम। यहाँ पर आपको वो वाला फॉर्म अपलोड करना है जो हमने शुरू में लोड किया था। उसको भरने का भी अभी मैं आगे आपको बता रही हूँ। उसको भर के पहले रख लें, उसका फ़ोटो खींच लें और उसके बाद उसको यहाँ पर इस वाले फोर्थ वाले कॉलम में प्रमाण पत्र अपलोड करे वाले में अपलोड कर दें। ये सारा प्रोसेस करने के बाद आप सबमिट एंड प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बाद एक और ऑप्शन खुलेगा प्रीव्यू, यानी एक बार फाइनल सेव करने से पहले आप अपना पूरा फॉर्म ऊपर नीचे करके देख लें, अगर सही हो तभी आप लास्ट में फाइनल सेव करके आगे बढ़ जाएं। उम्मीद है कि आपको सारे वीडियो समझ में आ गए हैं। अब इसके आगे हम उस वाले फॉर्म को अपलोड करना और भरना सीखेंगे।
ये वो फॉर्म है बच्चों जो आपको भरना है। ये वीडियो बहुत लंबा हो जाने के कारण फॉर्म भरने का वीडियो मैंने अलग से बनाकर अपने चैनल पर अपलोड कर आपको यहाँ वो वीडियो दिख रहा है, इसको क्लिक करने पर आप डायरेक्ट उस वीडियो पर पहुँच जाएंगे।